हमास के साथ युद्ध में इजरायली सेना को बड़ी कामयाबी मिली है। सैनिकों ने गाजा फेंस के पास दो सौ पचास बंधकों को दहशतगर्दों के चंगुल से छुड़ा लिया है। इजरायली सेना ने लाइव आॅपरेशन का वीडियो भी जारी किया है। इस अभियान में साठ हमास लड़ाके ढेर हो गए, साथ ही छब्बीस पकड़े भी गए हैं।
इजराइल और हमास के बीच जंग सातवें दिन भी जारी है। इस बीच इजराइल की डिफेंस फोर्सेस ने लाइव आॅपरेशन का फुटेज जारी किया है, जिसमें दिख रहा है कि इजरायली जवान एक परिसर में घुसकर बंधकों को कैसे छुड़ा रहे हैं। वीडियो में इजरायली सैनिक एक इमारत के अंदर जाते हुए दिख रहे हैं, साथ ही गोलियों की आवाज़ भी सुनाई दे रही है। एक सैनिक को पीछे से गोली चलाते हुए और दूसरे को चौकी पर ग्रेनेड फेंकते देखा जा सकता है। एक सैनिक चिल्लाते दिख रहा है और कह रहा है कि आगे जाओ, वहीं दूसरे को रास्ता साफ होने की जानकारी देते हुए सुना गया। इसके बाद सैनिक बंकर के अंदर गए और बंधकों को आश्वासन दिया कि वे उन्हें बचाने के लिए यहाँ आए हैं। बाद में फुटेज में सैनिकों को एक स्ट्रेचर ले जाते हुए देखा जा सकता है। इजरायली सेना ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर वीडियो जारी करते हुए लिखा कि हमने दो सौ पचास बंधकों को छुड़ा लिया है। इस दौरान हमास के साठ से अधिक आतंकियों को भी ढेर कर दिया गया है, साथ ही छब्बीस को पकड़ लिया गया है। इसमें हमास दक्षिणी नौसेना डिवीजन का उप कमांडर मोहम्मद अबू अली भी शामिल है। बता दें कि सूफा सैन्य चौकी पर नियंत्रण हासिल करने के लिए विशिष्ट यूनिट को गाजा सिक्योरिटी फेंस के आसपास तैनात किया गया है। इस यूनिट ने विशेष ऑपरेशन के दौरान ये सफलता हासिल की है। अब इजराइल और हमास के बीच युद्ध और तेज होगा। Joint direct attack munition kit से लैस इजरायली एम के चौरासी दो हज़ार एल बी बम अज्ञात एयरबेस पर तैयार किए जा रहे हैं। इन्हें फाइटर जेट्स पर लगाया जाएगा। इजराइल और हमास के भीषण युद्ध के बीच हमले को लेकर इजराइल की बड़ी चूक सामने आई है। रिपोर्ट के अनुसार इजराइल बॉर्डर के पास ही हमास ने ओपन ट्रेनिंग सेंटर खोल रखा था, वहीं हमले की तैयारी हुई थी। हैरानी वाली बात तो यह है कि अपनी जासूसी के लिए मशहूर मोसाद भी इसे पकड़ने में चूक गई। दिसंबर दो हज़ार बाईस के वीडियो में हमास के लड़ाके ट्रेनिंग एरिया में रॉकेट दागते नजर आ रहे हैं, साथ ही वे नकली इजरायली इमारतों से नकली कैदियों को पकड़ते नजर आ रहे हैं। चौंकाने वाली बात यह है कि इस ट्रेनिंग कैंप को गाजा इजराइल के बीच पैदल यात्री मार्ग इरेज क्रॉसिंग से काफ़ी नज़दीक था। हमास के लड़ाकों ने यहीं से घुसकर इजरायली नागरिकों पर हमला किया। हमास हमले को लेकर इजराइल ने सुरक्षा में चूक को लेकर अपनी गलती मान ली है। Military chief lieutenant general Herzi Halevi ने कहा कि इजराइल के लोगों की सुरक्षा का जिम्मा इजरायली डिफेंस फोर्स के पास है। सात अक्टूबर को गाजा पट्टी के आसपास के क्षेत्रों में हम इस पर खरे नहीं उतरे। उन्होंने कहा कि हम इस गलती से सीखेंगे, हमसे सवाल किए जाएंगे, लेकिन अब युद्ध का समय है, ऐसे में इस पर बात नहीं हो सकती।
खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, देखते रहिए Janpravad. नमस्कार।